पहाड पर चड़ते वक्ते हमें ये सीखने को मिलता है कि जब उचा चड़ना हो तो जुकना पड़ता है मौज और मस्ती को कभी पेंडिंग मत रखिये क्योंकि समय के कभी रिजर्वेशन नहीं होता जिंदगी में दो बातों की गिंती करना छोड़ दें खुद का दुख और दूसरों का सुख जिंदगी आसान हो जाएगी करमू का गनित बड़ा सिधा और सरल है कर भला तो हो भला और कर बुरा तो हो बुरा जीवन में कभी किसी को कुसुरुवार न बनाए अच्छे लोग खुशियां लाते हैं और बुरे लोग तजरुबा अग्यानी होना उतनी शरंगी बात नहीं है जितना की सीखने की इच्छा न रखना है जल्द बाजी में किया गया विश्वास और मेहनत के बिना लगाई गई आस इन दोनों का प्रिनाम धोकाही होता है उन पर ध्यान देना बंद कीजिए जो आपके पीठ पीछे कहते हैं इसका सीधा संबंद है आप उनसे बेतर हैं कुए में उतरने वाली बाल्टी यदी जुकती है तो वो भरकर बाहर निकलती है जिन्दकी का भी यही गनित है जो जुकता है वही पराप्त करता है भाग्य से जितनी ज्यादा उम्मीद करोगे वो उतना ही निराश करेगा और करम पर जितना ज्यादा जोड़ दोगे वो उम्मीद से ज्यादा देगा जिन्दगी में हमेशा उन से दूर रहना जो आप में वो कमी बताए जो आप में है ही नहीं कमीयां भले ही हजारूं हो तुम में लेकिन खुद पर विश्वास रखो कि तुम सबसे बेदर करने की हुनर रखते हो सुख सुभो जैसा होता है मांगने पन नहीं जागने पर मिलता है सिर्फ सपने देखना काफी नहीं है क्योंकि बिना कुछ की ये तो दरवाजा भी दिवार की तरह ही है बड़ा लक्षप पराप्त करने के लिए बस एक मजबूत सोच की जरूरत होती है ज्यादा सोचना बंद कीजिए और उस दुनिया से बाहर आएए जो हकीकत में है ही नहीं मीठा सा होता है सफर ये जिन्दगी का बस करवाहड़तो किसी से ज्यादा उमीदें रखने से होती है हमेशा खुश रहो ये सोच कर कि इस दुनिया में हमसे ज्यादा परिशान और लोग भी है मन भर के जियो मन में भर के नहीं शुकर और सबर करना सीखो जिन्दगी में किसी के मौताज नहीं रहोगे अगर जीवन में बदलाओ के लिए तैयार नहीं हो तो तुम कभी भी आगे नहीं बढ़ सकते मुझे परफेक्ट जिन्दगी नहीं खुश हाल जिन्दगी चाहिए मांगना नहीं कामाना सीखो फिर चाहे इजजद हो या धौलत अगर आप में अहंकार है और आपको गुस्सा आता है तो जिन्दगी में आपको किसी और दुश्मन की जरुवत नहीं एक बेहतरीन जिन्दगी जीने के लिए ये सुईकार करना भी जरूरी है कि सब कुछ सबको नहीं मिल सकता हर कोशिस में शायद सफलता नहीं मिल पाती लेकिन हर सफलता का कारन कोशिश ही है गलतियों में वो ताकत होती है जो तुमें पहले से बहतर बना सकती है भरोसा करो लेकिन किसी के भरोसे मत रहो